तो हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत करता हूँ आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सबके रिक्वेस्ट की वजह से मैंने इंग्लिश टी ट्वेंटी ब्लास्ट की जो मैच है N O R versus W A S के बीच के दस ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स आपको दे रहा हूँ। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो नीचे भी क्रिएट आइटम का ऑप्शन मिलता है, माई टीम्स पर जाकर भी आप क्रिएट आइटम कर सकते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर जाके मल्टीपल टीम बनाना थोड़ा आसान हो जाता है। तो आप ऑलरेडी देख सकते हैं मैं वहाँ पर दस टीम्स बना के रख चुका हूँ, जिसे मैं माई टीम पर क्लिक करके एक एक करके सभी टीमें आपको प्रीव्यू करके दिखाऊंगा, किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाना है ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देर के। पहली टीम की अगर बात करूँ तो दोस्तों यहाँ पर पहले अगर कीपिंग की बात कर ले तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों कि वास्को नलस को इस टीम में लूँगा, आर वास्को नलस को। इसके अलावा भी और कुछ ऑप्शंस है, उनको मैं अगली दस टीमें हैं तो कहीं ना कहीं तो ज़रूर लूँगा। इसके बाद बैटिंग में मैं तीन ही बल्लेबाज लूँगा। ऑफकोर्स हम सबको पता है क्रिस लिन, तो इसीलिए इनको तो लेना ही है। एस हेन का परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है, डी मोस्ली को भी मैं इस टीम में ज़रूर शामिल करूँगा। मतलब तीन ऐसे बल्लेबाज जो अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात तो ये कि मेरे पास ऑलराउंडर में यहाँ पर चार ऑलराउंडर रहने वाले, Glenn Maxwell, Chris Woakes, David Willey और टी टेलर। तो यहाँ पर चार ऑलराउंडर इसीलिए ले रहा हूँ, उनका परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है अभी तक और साथ ही साथ ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। इसके बाद डी ब्रिज, एंड्रू ट्रॉय और है एच ब्रुक, ये तीन अच्छे खासे गेंदबाज है। दो, दोस्तों मतलब अभी ये शुरुआत ही हुई है तो ज़्यादा पॉइंट मतलब बहुत ज़्यादा पॉइंट अभी तक किसी ने दिए नहीं है, तो यहाँ पर आपको सोच समझ के टीम बनानी होगी। ऑफकोर्स मैक्सवेल हम सबको पता है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की तरफ से काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है और अब भी करके ही आए हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ। और इनके साथ मोस्टली का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है, डी मोस्टली, तो इसीलिए उसको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, चाहे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करो, चाहे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करो, बड़ी लीग के लिए यूज़ करो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम को क्लोज करते हैं और दूसरी टीम देख लेते हैं। दूसरी टीम में ए डेविस को इस टीम में लूँगा एज अ विकेट कीपर, एक ही कीपर के साथ जाऊंगा। उसके बाद Chris Lynn, Jacob, S Hain, S Sajib और डी मुस्लिम, पांच बैट्समैन को यहाँ पर लूँगा। पिछली टीम में ज़्यादा तीन ही बैट्समैन ले पाया था मैं, लेकिन इस बार पांच बल्लेबाजों को लूँगा। तो इसके बाद अगर मैक्सवेल, डेविड विली और टेलर तीन तीनों ऑलराउंडर वापस मेरे पास रहेंगे और डी ब्रिज और एंड्रू ट्रॉय दो ही गेंदबाज यहाँ पर रहेंगे। मतलब मोस्टली अगर बैटिंग अगर अच्छी चल जाती है तो ये टीम आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करा के दे सकती है, तो इसीलिए इस टीम में मैं पांच बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। कैप्टन की बात करूँ तो टी टेलर को इस टीम का कैप्टन और एस एन को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। उल्टा करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, एस एन को कैप्टन और टेलर को वाइस कैप्टन कर सकते हैं, लेकिन मैं कहीं ना कहीं आपको एस एन को भी कैप्टन करके ज़रूर दिखाने वाला हूँ। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए कोई प्रॉब्लम मुझे तो नज़र नहीं आ रहा है। फिर भी आपको ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए तो आपको यूज़ करनी है।
स्मॉल लीग के लिए बा, बारे में आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को क्लोज करते हैं और तीसरी टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई है। तीसरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर डे डिवा ए डिवाइस माफ़ कीजिएगा डेविस और वैक्सलनसन इन दोनों को साथ में नहीं लिया था तो एक एक करके लिया था तो तीसरी टीम में मैं दोनों को साथ में ले लूँगा। उसके बाद तीन बल्लेबाज है एस हेन एस जाहिब उसके बाद मोस्टली। तो यहाँ पर तीन अच्छे खासे बल्लेबाज है मैक्सवेल डेविड विली और टेलर। तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर है और गेंदबाजी में भी डी ब्रिज है ही एच ब्रुक्स है और यहाँ पर एफ़ हेनरिक्स को इस टीम में ले लूँगा क्योंकि इन्होंने भी इतना भी मतलब इतने भी बुरे प्लेयर नहीं कि आप इनको एक भी टीम में ना लें। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास दो कीपर, तीन बल्लेबाज, तीन ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज मतलब काफ़ी अच्छी और संतुलित टीम है। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर कैप्टन की बात करूँ तो डी मोस्टली को कैप्टन बनाऊंगा और टी टेलर को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। ये दोनों भी अच्छे खासे हैं दोस्तों, एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है, एक अच्छा खासा बैट्समैन है, तो आप ज़रूर दोनों के साथ जा सकते हैं। उल्टा करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से रखूँगा। कुल मिला के ये भी टीम अच्छी खासी है, इसे भी क्लोज करते हैं और आपको चौथी टीम दिखा देता हूँ किस तरह से मैंने बनाई है। चौथी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर आर वासलेन वास्कलॉन को फिर से ले ले रहा हूँ। उसके बाद बैटिंग में जेकॉब, एस हेन और डी मोस्ली, तीन अच्छे खासे बैट्समैन है। मैक्सवेल, डेविड विली और टेलर, तीनों अच्छे खासे फिर से ऑलराउंडर यही है। और गेंदबाजी में मैं एक एक्स्ट्रा ऑप्शन लेना चाह रहा हूँ यहाँ पर D Bridge, Andrew Tye, C Milne और एच ब्रुक, चार अच्छे खासे गेंदबाज है। मतलब अगर गेंदबाजी अगर चल जाती है ना दोस्तों तो आपको ये टीम भी ग्रैंड लीग जिता सकती है और आप ज़रूर इस टीम से अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। इस टीम के कैप्टन मैं डेविड विली को बनाऊंगा और एस एन को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। डेविड विली भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं दोस्तों, ज़रूर आप इनको भी कहीं ना कहीं कैप्टन या वाइस कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं और इसीलिए मैंने यहाँ पर बनाया भी है। तो मोस्टली यहाँ पर चार गेंदबाज है तो काफ़ी अच्छा साबित हो सकते हैं। तो यहाँ पर ये भी टीम ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, स्मॉल लीग हो, किसी भी लीग के लिए अच्छी है। मोस्टली ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए ज़्यादा बेहतर है। इस टीम को क्लोज करता हूँ और पांचवी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। पांचवी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर थोड़ी सी अलग और हटके टीम बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। ए डेविस को फिर से ले रहा हूँ, एल मैकमैंस को इस टीम में रखूँगा और वाइस कलर्स को भी वापस रहने दूंगा। मतलब तीन कीपर के साथ मैं जा रहा हूँ, हो सकता है तीनों कीपर अच्छा परफॉर्मेंस करे तो इसीलिए इन तीनों को साथ में ले रहा हूँ। सी बेंजामिन अकेले मेरे पास बैट्समैन यहाँ पर रहने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि हो सकता है ये भी अच्छा परफॉर्मेंस करे।
लेकिन एक बैट्समैन के साथ जा रहा हूँ तो थोड़ा रिस्की ज़रूर है, लेकिन तीन कीपर है तो यहाँ पर आपको तीनों बैट्समैन बैटिंग करते हुए नज़र ज़रूर आने वाले। उसके बाद एस हेन को इस टीम में ले रहा हूँ एज ए ऑलराउंडर और डी मोस्ली को ही लूँगा। दो ही ऑलराउंडर यहाँ पर लूँगा, जिसकी वजह से मेरे पास माफ़ कीजिएगा, ऑलराउंडर पाँच है यहाँ पर। मैक्सवेल भी रहेंगे, डेविड विली भी रहेंगे और टी टेलर। मतलब पांच ऐसे बल्लेबाज, ऐसे आपके पास प्लेयर है जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। मतलब तीन कीपर है, एक बैट्समैन तो है, लेकिन उनके साथ साथ पांच ऑलराउंडर है, मतलब ये बैटिंग के भी काम आ सकते हैं आपको। तो इसीलिए यहाँ पर थोड़ी अलग टीम ज़रूर है, लेकिन यहाँ पर मुझे अच्छी खासी तो टीम लग रही है। गेंदबाजी में डी ब्रिज फिर से रहेंगे, एंड्रू ट्रॉय फिर से रहेंगे। कुल मिला के हटके टीम बनी है, लेकिन इसे मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। फिर भी अगर आप चाहें तो आपकी मर्जी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। कुल मिला के टीम ज़बरदस्त है। एस एस हेन को कैप्टन बना रहा हूँ और मैक्सवेल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों ऑलरेडी एक जगह पे मैं मैक्सवेल को कैप्टन बना चुका हूँ, तो अगर आप चाहे तो उल्टा भी करना चाहे तो कर सकते हैं, मैक्सवेल को कैप्टन और एस एन को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है। फिर से बताऊँ, सिर्फ ग्रैंड लीग या बड़ी लीग के लिए मैंने इस टीम से टीम बनाई है। अगर आप चाहें तो आपकी मर्जी, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज करते हैं, छठी टीम देख लेते हैं। छठी टीम में मैं एल मैकमन्स और वास्कलर्स को ही लूँगा, इसके अलावा किसी कीपर को नहीं लूँगा। Chris Lynn, Jacob, S Hain, D Mosley, चार अच्छे खासे बैट्समैन, मैक्सवेल और डेविड विली दो अच्छे खासे ऑलराउंडर रहेंगे। तो मतलब Chris Lynn, Jacob, S Hain और डे मोस्ली, मतलब चार बल्लेबाज है मेरे पास दोस्तों, यानी काफ़ी बढ़िया बैटिंग रहने वाली। मैक्सवेल और डेविड विली दो ही ऑलराउंडर रहेंगे। गेंदबाजी में देख सकते हैं डी ब्रिज, एंड्रू ट्रॉय और एच ब्रुक्स को ही लूँगा। तो कुल मिला के ये भी थोड़ी अलग टीम है। यहाँ पर दो कीपर के साथ जा रहा हूँ, चार बैट्समैन, दो ऑलराउंडर और तीन गेंदबाज रहने वाले। अब बात करते हैं कैप्टन की, तो क्रिस लिन, जी हाँ दोस्तों, हम सबको पता है किस तरह से बैटिंग कर सकते हैं। अगर ये कुछ मतलब बीस पच्चीस गेंदें अगर टिक जाए ना तो ये पूरी तहस नहस कर सकते हैं, तो इसीलिए कैप्टन बना रहा हूँ। एच ब्रुक्स का भी इतना बुरा परफॉर्मेंस नहीं रहा है कि आप इनको कहीं पे कैप्टन या वाइस कैप्टन ही ना बनाएं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाऊंगा। यहाँ पर मैं उल्टा करने की सलाह नहीं दूंगा, इसी तरह से रखिएगा। ग्रैंड लीग हो, बड़ी लीग हो, किसी भी लीग के लिए यूज़ करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम को क्लोज करते हैं, सातवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई है। सातवीं टीम में डिवाई डेविस को ही रखूंगा एज अ विकेट कीपर, बाकी किसी और को नहीं लूँगा। उसके बाद क्रिस लिन है, जेकॉब है, एस हेन है, मोस्ली है। मैक्सवेल और डेविड विले दो ऑलराउंडर रहेंगे। और यहाँ पर गेंदबाजी में देखिए डी ब्रिज, एंड्रू ट्रॉय, यहाँ पर जे लिटॉट को अभी तक नहीं ले पाया था, अच्छे प्लेयर है दोस्तों, हाँ इस बार उनका परफॉर्मेंस थोड़ा खा, सादा रहा है, लेकिन परफॉर्म अच्छा कर सकते हैं तो इनको भी कहीं ना कहीं कुछ मैचेस में, कुछ टीमों में लेना ज़रूरी है। और एफ़ हेनरिक्स ये भी यहाँ पर रहेंगे। तो चार गेंदबाज, चार बल्लेबाज मोस्टली यहाँ पर काफ़ी अलग और संतुलित टीम है, ज़बरदस्त टीम है। ऑफकोर्स कैप्टन एंड्रू ट्रॉय को बना रहा हूँ, मुझे पता है ये आईपीएल में तो कई बार हैट्रिक ले चुके हैं, तो यहाँ पे इसीलिए इनको वाइस कैप्टन और डी ब्रिज अच्छा परफॉर्मेंस करे तो इसीलिए वो कैप्टन बना रहा हूँ। आप यहाँ पे उल्टा करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, ब्रिज को कैप्टन और एंड्रू ट्रॉय को, माफ़ कीजिएगा ब्रिज को नहीं, एंड्रू ट्रॉय को कैप्टन और डी ब्रिज को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, लेकिन मैं कहूँगा कि सिर्फ ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए उसकी जगह स्मॉल लीग के लिए आपकी मर्जी, मैं आप पर छोटा इस डिसीजन को करनी है नहीं करनी है। इस टीम को क्लोज करते हैं और आठवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई है। आठवीं टीम में मैं वास्कनस को फिर से ले रहा हूँ, उसके बाद एस हेन, एस जाहिब मोस्टली और जे सेल्स को अभी तक एक भी टीम में नहीं लिया था, इनको यहाँ पे ज़रूर ले लूँगा क्योंकि मुझे लगता है ये भी अच्छा परफॉर्मेंस ज़रूर कर सकते हैं। Maxwell, David Willey, G White ये भी अच्छे प्लेयर है, लेकिन अभी तक इस पूरी जितने भी अभी तक सीरीज हुए इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा है, तो इसीलिए यहाँ पर कुछ ही टीमों में लूँगा, लेकिन प्लेयर ज़रूर अच्छे खासे हैं। टी टेलर को भी इस टीम में ज़रूर रखूँगा, मतलब चार बल्लेबाज चार ऑलराउंडर रखूँगा और डी ब्रिज और सी मिलने, सी मिलने को भी अभी तक मैंने ज़्यादा टीमों में लिया नहीं, शायद लिया भी नहीं, पता नहीं, लेकिन सी मिलने भी अच्छे खासे गेंदबाज है दोस्तों, कुछ टीमों में इनको भी आप ट्राई कर सकते हैं। सा, एस साजिब को इस टीम का कैप्टन, जाहिब को इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा, डी ब्रिज को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। यहाँ पर अगर आप वाइस कैप्टन आप चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है ये जोड़ी ज़्यादा बेहतर रहेगी। ऑफकोर्स इस टीम को भी ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग या बड़ी लीगों के लिए सजेस्ट करूँगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी सजेस्ट नहीं करूँगा। कुल मिला के अच्छी खासी टीम है, इसे भी क्लोज करते हैं और नौवीं टीम देख लेते हैं किस तरह से मैंने बनाई है। नौवीं टीम में मैंने वॉस्कनस को फिर से ले लिया है, एस एन को लूँगा, डी मुसली को दो ही बल्लेबाज लूँगा। यहाँ पर मैक्सवेल, डेविड विली, वाइट और टेलर चार ऑलराउंडर रहेंगे, D Bridge, Andrew Tye, Brooks और लिटॉट चार गेंदबाज रहेंगे। काफ़ी अलग और काफ़ी ज़्यादा रिस्की टीम रहने वाली है दोस्तों। हम हंड्रेड परसेंट सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है, बड़ी लीग के लिए यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए एक परसेंट भी यूज़ नहीं करनी है। देखे तो यहाँ पर कीपर जो है वास्कनस को इस टीम का कैप्टन बनाऊंगा, ब्रुक्स को वाइस कैप्टन बनाऊंगा। थोड़ा रिस्की ज़रूर है दोस्तों, लेकिन आप इस तरह से भी कर सकते हैं और उल्टा भी करना चाहे तो कर सकते हैं, मतलब ब्रुक को कैप्टन और वास्कनस को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। चलिए दसवीं और फाइनल टीम देख लेते हैं। दसवीं टीम की बात करूँ तो यहाँ पर मैं डेवाई, डेविस, वास्कनस और बेंजामिन तीन कीपर के साथ जा रहा हूँ। थोड़ा अलग और हटके ज़रूर है, लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। जेकॉब, एस हेन और एस जाहिब, मुसली, सेल्स पांच बल्लेबाज रहेंगे। मैक्सवेल और डेविड विली दो ऑलराउंडर और डी ब्रिज एक ही गेंदबाज यहाँ पर रहेंगे। थोड़ी ज़्यादा रिस्की टीम है, लेकिन फ़ायदेमंद साबित हो सकती है, क्योंकि कुछ ऐसे बदलाव किए हैं जो कि अनएक्सपेक्टेड रहेंगे, तो इसीलिए यहाँ पर ऐसा किया है। मैक्सवेल को कैप्टन और डी ब्रिज को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। थोड़ी अलग और काफ़ी ज़्यादा रिस्की टीम है, ग्रैंड लीग और बड़ी लीग के लिए ही यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ नहीं करनी है। लेकिन यहाँ पर हो सकता है ये टीम आपकी ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित हो जाए क्योंकि यहाँ पर काफ़ी अलग और हटके टीम है। कुछ टिप्स ज़रूर देना चाहूँगा दोस्तों कि आप मेरे जितनी भी टीमें देता हूँ उसमें एक दो बदल करके ही अपनी टीम आप यूज़ कीजिएगा, उसके बाद ही यूज़ कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हर वो तो यहाँ पर आप मेरे टीमों में एक दो चेंजेस इसीलिए कीजिए क्योंकि दोस्तों आप हर कोई अगर सेम टीम्स लगाएगा तो जीतने के पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सभी तो नहीं जीत सकते, जीतने वाले कुछ ही पर्सन रहने वाले, तो इसीलिए कुछ ना कुछ चेंज कीजिए। दूसरी बात आपको कहूँगा कि आप कुछ ना कुछ थोड़े रिस्की प्लेयर अपने एक या दो प्लेयर टीम में ज़रूर लीजिए, या फिर कोई रिस्की कैप्टन या वाइस कैप्टन लगाए जो कि अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, जिससे आप ग्रैंड लीग जीतने के काफ़ी करीब हो सकते हैं। तो ये भी टीम काफ़ी अच्छी है, इसे भी क्लोज करता हूँ। I hope आपको मेरी सभी टीमें और मेरा वीडियो जरूर पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो इसे इस वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले। और टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके ज्वाइन जरूर कर लीजिए, क्योंकि प्लेइंग इलेवन में कुछ चेंजेस रहते हैं तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ, और कुछ और टीमों के स्क्रीनशॉट शेयर करने की पूरी कोशिश करूँगा। अभी के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और गुड बाय।